हेलो नमस्कार दोस्तों, <clears throat> मेरा नाम आमिर है और wifistudy SSC exam channel पे आपका हार्दिक स्वागत करता हूं, जो कि Unacademy का ही एक पार्ट है। तो दोस्तों आ जाइए, सभी लोग जुड़ जाइए मेरे साथ में और इस सेशन को जल्दी से जल्दी सभी दोस्तों तक शेयर कर दीजिए। यहाँ पर हम बात करने वाले हैं इंपॉर्टेंट सेशन के बारे में, और जैसा कि आप लोगों को पता है कि हम लोग यहाँ पर रोज़ कुछ इंपॉर्टेंट चीज़ों को डिस्कस करने यहाँ पर रोज़ आते हैं। तो जल्दी से जल्दी अपने सभी दोस्तों तक शेयर कर दीजिए इस सेशन को, और हम बात करेंगे बहुत सारी आज आप लोगों से। चलिए फटाफट से आ जाइए, सभी लोग आ जाइए जल्दी से जल्दी और जुड़ जाइए मेरे साथ में। <clears throat> जल्दी से जल्दी आ जाइए सभी लोग, फटाफट से आ जाइए। सबसे पहले आप सभी इसको शेयर कर दीजिए अपने सभी दोस्तों तक। A very good evening DM investigation, how are you, कैसे हैं आप? Very good evening all of you, आप सभी का बहुत बहुत स्वागत यहां पे। बिल्कुल लवकुश दुबे, आप अपना नेम यहां से चेंज कर लो ना, ये डीएम इन्वेस्टिगेशन को हटा दो और लवकुश कर लो। देखो कितना अच्छा नाम है यार आपका, फिर आप ये नाम क्यों रखते हैं? अच्छा तो नेम है यार आपका। बिल्कुल मैं बहुत अच्छा हूं। अपने सभी दोस्तों तक इसको शेयर कर दीजिए, जल्दी से जल्दी अपने सभी दोस्तों तक इसको शेयर कर दीजिए। फिर हम अपने सेशन की शुरुआत करेंगे डेफिनेटली। बिल्कुल दोस्तों, जल्दी से जल्दी आप इसको शेयर कर डालिए। आ जाइए फटाफट सभी लोग, इंपॉर्टेंट सेशन आप सभी के लिए। हेलो मनीषा, नाम <clears throat> चलिए जल्दी से जल्दी आ जाइए। और आप सभी को मैं इंफॉर्मेशन देना चाहता हूं कि आप सभी मेरे साथ में A M I R Y T code के थ्रू जल्दी से जल्दी आप मेरे साथ में मेरी फ्री और मेरे प्लस के साथ में आप जुड़ सकते हैं। अगर आप कोई भी प्लस सब्सक्रिप्शन लेने की सोच रहे हैं तो भी आप मेरे कोड का यूज कर सकते हैं, जिससे आपको टेन परसेंट का इंस्टेंट डिस्काउंट मिलेगा। साथ साथ में आप मेरी फ्री क्लासेस भी अनअकैडमी पर देख सकते हैं, स्पेशल क्लासेस, और इसको देखने के लिए भी आपको मेरा code A M I R Y T use करना पड़ेगा। मेरा जो टाइम स्लॉट है वो साढ़े सात बजे है सुबह, ग्यारह दिसंबर से प्लस कोर्स शुरू हो रहा है, तो आप सभी वहां पर आ सकते हैं। Hello Sara Khan, hello Manisha, hello Prince, hello Amit. इसके लिए आप अनअकैडमी लर्निंग ऐप को इंस्टॉल कीजिए। इंस्टॉल करने के बाद में आप यहां पर लॉगिन कीजिए। इसके बाद अपना एक एम सेलेक्ट कीजिए। अगर आप ssc exam अपना एम सेलेक्ट करते हैं, देन आप यहां पर मेरा नाम जब सर्च करेंगे A M I R Amir Khan, आपके सामने मेरी प्रोफाइल नजर आएगी, आप मुझे फॉलो कर सकते हैं। इसके बाद में आप सब्सक्रिप्शन स्लाइड पर जाइए। जैसे ही आप सब्सक्रिप्शन स्लाइड पर जाएंगे आपके पास में एक स्लाइड नजर आएगी जिसमें आपका अमाउंट, पेमेबल अमाउंट जो है वो लिखा होगा। आप जैसे ही वहां पर मेरे अपने कोड अप्लाई करेंगे A M I R Y T, आप देखेंगे कि टेन परसेंट का इंस्टेंट डिस्काउंट आपको वहां पर दिखाई दे जाएगा। ठीक है, इसके बाद में आपके कुछ पॉइंट्स हैं जो रिडीम करने के लिए आपको दिए होंगे। आपके मेन बैलेंस में से और कम आपका बैलेंस हो जाएगा और इस तरह से आप debit, credit, EMI, UPI, wallet या नेट बैंकिंग किसी के भी थ्रू मेरे साथ में प्लस कोर्स पर जुड़ सकते हैं दोस्तों। तो ये छोटा सा प्रोसीजर मैंने आपको यहां पर बताया। चलिए दोस्तों स्टार्टिंग करते हैं हमारे पहले क्वेश्चन के बारे में। सबसे पहला क्वेश्चन आप लोगों के सामने, शोरा से एल्कोहल किस विधि से बनाई जाती है? ठीक है, how is alcohol made from saltpetre? आसवन डिस्टिलेशन से, हाइड्रोलिसिस से, फर्मेंटेशन यानी किण्वन की क्रिया से, या ऑक्सीकरण से। चलिए फटाफट फटाफट अपना आंसर दे दीजिए।
आमिर मैंने जितना पढ़ना था मेरे अपना आमिर मैंने जितना पढ़ मेरे मैंने जितना पढ़ना था मेरे भाई पढ़ लिया मेरे को तू कौन सी क्लासें दे रहा है रोज ये?
Very good all of you.
चलिए अगर हम यहां पर देखें तो आंसर होगा fermentation process. Answer C is correct. ठीक है, कौन सा आंसर है? फर्मेंटेशन प्रोसेस। तो याद रखना, जब आप अल्कोहल बनाने की बात करते हैं तो वहां पर आसवन विधि का जवाब सही नहीं होगा, आंसर होगा फर्मेंटे, फर्मेंटेशन प्रोसेस। ठीक है, तो इसको थोड़ा सा आप लोग करेक्ट कर लीजिए। ठीक है, प्लीज करेक्ट दिस, और सभी दोस्तों तक अपने इसको शेयर कर दीजिए, आपके जितने दोस्त हैं उन सभी तक इसको पहुंचा दीजिए। ठीक है, fermentation is the right answer. अगले क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। अगला क्वेश्चन है, बेकिंग सोडा का रासायनिक सूत्र क्या है या रासायनिक नाम क्या होता है? Sodium carbonate, sodium bicarbonate, sodium bicarbonate, sodium sulphate या सोडियम नाइट्रेट। बिल्कुल जल्दी बताइए आपके हिसाब से आंसर क्या होगा, जल्दी बताइए आपके हिसाब से आंसर क्या होना चाहिए। वेरी गुड, अंजलि ने जवाब यहां पर दिया है, और भी कोई जो जवाब दे जल्दी बताइए। सोडियम नाइट्रेट बताया। चलिए, अरे दोस्तों अगर हम यहां पर बात करें तो बात हो रही है बेकिंग सोडा के बारे में। अगर हम बात करें बेकिंग सोडा के बारे में तो बेकिंग सोडा क्या होता है? N A H C O three, जिसको कहते हैं सोडियम बाइकार्बोनेट, यानी ये होता है खाने का सोडा। क्या होता है ये? खाने का सोडा कहलाता है। ठीक है भाई, तो यहां पर जो आंसर होगा वो क्या होगा? वो होगा N A H C O three। ठीक है, सोचिए समझिए आंसर दीजिए। वेरी गुड, अगले क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। अगर कोई आपसे पूछे कि समुद्री घोड़ा किसका उदाहरण होता है तो आपके हिसाब से आंसर क्या होना चाहिए? सोच समझ के अपना आंसर दीजिएगा। मत्स्य वर्ग का होता है, स्तनधारी वर्ग का होता है, सरीसृप वर्ग का होता है, या इनमें से कोई नहीं। आपके हिसाब से समुद्री घोड़ा कौन से वर्ग का होता है? जल्दी बताइए आंसर क्या होगा।
वेरी गुड, आप सभी के आंसर्स को मैं पढ़ रहा हूं। बिल्कुल सही जवाब, एग्जैक्टली करेक्ट आंसर, आंसर है मत्स्य वर्ग। ठीक है, फिशरी वर्ग का यानी class का होता है। बेसिकली अगर देखा जाए, बहुत सारे लोग हैं जो, जो, जो सोचते हैं कि ये सरीसर्प या स्तनधारी होता है। नहीं बच्चों, ऐसा कुछ भी नहीं है। अगर आप बात करेंगे सी हॉर्स के बारे में तो सी हॉर्स हमेशा मत्स्य वर्ग से ही रिलेट करेगा। ठीक है भाई, चलिए वेरी गुड, बहुत बढ़िया। और यहां जवाब किसने सही दिया है? दीप्ति ने सही जवाब दिया है और अंजलि द्वारा आंसर बिल्कुल सही दिया गया है और सारा खान द्वारा। वेरी गुड। अगले क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। ऑटोमोबाइल वाहनों द्वारा निष्कासित मुख्य नुकसानदेह गैस जिसे वायु प्रदूषण होता है कौन सी है? Carbon monoxide, methane, carbon dioxide या ओजोन गैस। आपके हिसाब से इनमें से वो कौन सी गैस है जो सबसे ज्यादा नुकसानदेह है और वायु प्रदूषण का सबसे बड़ा कारण बनती है? बिल्कुल Deepti, very good, very good, बिल्कुल बिल्कुल सही जवाब दोस्तों आप सभी के द्वारा, और आंसर है कार्बन मोनोऑक्साइड गैस। ठीक है, तो आप सभी को पता होगा कार्बन मोनोऑक्साइड गैस जो है वो इन सभी के अंदर सबसे नुकसानदायक गैस होती है। अगर आप बात करें सी एच फोर यानी मीथेन के बारे में, तो इसको हम मार्श गैस के नाम से जाने जाते हैं या बायोगैस में इसका यूज किया जाता है। अगर आप बात करें कार्बन डाइऑक्साइड के बारे में तो यह भी एक वायु प्रदूषण यानी वाटर पॉल्यूटेंट गैस होती है, लेकिन एज कंपेयर एज कम नुकसानदायक है और ओजोन आपके पानी को साफ करने में काम में आती है। वेरी गुड, बिल्कुल सही जवाब आप सभी के द्वारा। अगला क्वेश्चन आपके सामने, ये जो मेलाथियन होता है, ये मेलाथियन क्या होता है? शाकनाशी होता है, कवकनाशी होता है, कीटनाशी होता है या निमेटनाइस, निमेटोडोट्स होता है यानी निमेट, निमेटोनाशी होता है। आपके हिसाब से ये जो मेलाथियन है ये होता क्या है? आप में से कितने लोग हैं जिन्होंने मेलाथियन का नाम आज पहली बार सुना है? फर्स्ट टाइम, ओके, Very good Anjali, also name first time ही सुना है। देखो भाई मेलाथिन क्या होता है? मेलाथिन एक पेस्टिसाइड होता है, एक पेस्टिसाइड होता है, एक कीटनाशी होता है, और इसको पानी में घोल देते हैं, ठीक है, वाटर में सॉल्यूबल है और वाटर में सॉल्यूबल करके इनको छिड़काव किया जाता है, ठीक है। तो याद रखना कि मेलेथियन एक कीटनाशी, एक पेस्टिसाइड होता है जिसको पानी में घोलकर छिड़काव करवाया जाता है, ठीक है भाई, ये इसका सही आंसर होगा। अगले क्वेश्चन के बारे में बात करते हैं। अगर कोई आपसे पूछे कि होता क्या बेटा, कीटनाशी होता है अमित, कीटनाशी कीड़ों को मारने वाला, फसलों पर छिड़काव किया जाता है जिससे कीड़े मर जाते हैं और फसलों को नुकसान नहीं पहुँचता। क्लियर? चलिए, हाँ बिल्कुल तुक्का सही निकला है। हीलियम की खोज इनमें से किसके द्वारा की गई? एच कैवेंडिश के द्वारा, लॉकियर के द्वारा, एमर्सन के द्वारा या रदरफोर्ड के द्वारा? जल्दी बताइए, इनमें से हीलियम की खोज किसके द्वारा की गई? वेलकम अमित। बिल्कुल एग्जैक्टली यहां पर अंजलि जादौन के द्वारा दिया हुआ आंसर बिल्कुल सही है। इसके अलावा और किसी ने अभी तक आंसर नहीं दिया। शर्बानी रॉय आंसर डी नहीं बेटा, इट्स आंसर लॉकियर। लॉकियर के द्वारा हीलियम की खोज की गई थी। हीलियम एक इनर्ट गैस है, एक इनर्ट गैस है जो ऑक्सीजन के साथ में क्रिया नहीं करती, और ऑक्सीजन के साथ में इसको भरकर ऑक्सीजन सिलेंडर में लगाया जाता है, ठीक है, ये होगा सही आंसर इसका। चलिए अगले क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। मानव शरीर में पाई जाने वाली सबसे लंबी कोशिका कौन सी है इनमें से? <clears throat> What is, which is the longest cell found in human body? It's cardiac muscle cell, हृदय पेशी कोशिकाएँ, it's nerve cell, is line muscle cell या बोन सेल। दुबे जी आपने सबसे पहले आंसर दिया था, क्या बात कर रहे हो यार, मैंने आपका आंसर नहीं देखा बेटा। चलिए कोई बात नहीं दुबे जी, आपकी तारीफ में चार चाँद हम लगा देते हैं यहां पे। क्या बात है यार, इसका आंसर सभी लोगों को पता है, वेरी गुड। <coughs> चलो कोई बात नहीं, कोई बात नहीं, इट्स ओके। चलिए बिल्कुल सही जवाब और आंसर है तंत्रिका कोशिका। बिल्कुल सही जवाब। हमारी बॉडी में पाई जाने वाली नर्वस सिस्टम या नर्वस सेल जो होती है वो सबसे लंबी कोशिका मानी जाती है, ये सबसे लॉन्गेस्ट सेल होती है। ठीक है, क्या किसी को पता है हमारी बॉडी की सबसे लार्जेस्ट सेल कौन सी होती है? सबसे बड़ी सेल कौन सी होती है in human body? Good night Roshan. Largest cell कौन सी होती है पूरी ह्यूमन बॉडी में? बिल्कुल सही जवाब, आंसर है ओवरी। अंडाशय सबसे लार्जेस्ट है और smallest cell of body is sperm. ठीक है भाई, तो हमारे शरीर में सबसे बड़ी कोशिका अंडाशय होती है, सबसे छोटी शुक्राणु होती है और सबसे लंबी तंत्रिका कोशिका होती है। वेरी गुड, अगले क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। अगर आप बात करें पेंसिल के बारे में तो पेंसिल का लिखा जाने वाला जो भाग होता है वो किससे बना होता है? वो ग्रेफाइट से बना होता है, कार्बन से बना होता है, टिन से बना होता है या कोयले से बना होता है? Very good evening Aanchal, how are you? Very good, obviously बिल्कुल सही जवाब और आंसर है ग्रेफाइट। ठीक है, तो जो कार्बन रॉड होती है वो ग्रेफाइट की बनी होती है। बिल्कुल सही जवाब आप सभी के द्वारा। अगले क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। अगर हम यहां पर बात करें क्वार्ट्ज के कण समझे जाते हैं जो कि उत्पन्न करते हैं। ठीक है, क्वार्ट्ज के कण समझे जाते हैं जो कि उत्पन्न करते हैं प्रकाश, ध्वनि, इलेक्ट्रॉन और प्रोटॉन। आंचल बेटा मैं अच्छा हूं, आप कैसे हैं?
वेरी गुड, बिल्कुल सही जवाब, आंसर है प्रोटॉन। तो जो क्वार्ट्ज पार्टिकल्स होते हैं वो बिल्कुल प्रोटॉन ही जनरेट करते हैं। वेरी वेल डन, बिल्कुल सही जवाब आप सभी के द्वारा। वेरी गुड यार, वेरी वेल डन यार। इस तरीके से अगर आंसर्स आते हैं तो और अच्छा होता है और चीजें और बढ़िया तरीके से काम में आती है। वेरी गुड, बिल्कुल सही जवाब। अगले क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। अगला क्वेश्चन है कि फलों को पकाने के लिए कृत्रिम रूप से कौन से रसायन का उपयोग किया जाता है? मेथेन का, इथेन का, एथिलीन का या बेंजीन का? प्रकाश क्या होता है? अमित आप क्या पूछ रहे हैं, प्रकाश क्या होता है? वेरी गुड, एग्जैक्टली बिल्कुल सही आंसर, और आंसर इज एथिलीन। ठीक है, तो एथिलीन का यूज यहां पर किया जाता है। बिल्कुल सही जवाब आप सभी के द्वारा। वेरी गुड, अगले क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। देखिए ध्यान से सुनना, बहुत अच्छा क्वेश्चन है, आपके बहुत सारे एग्जामिनेशन में पूछा गया है। खाना ना चिपकने वाले बर्तनों में निम्नलिखित में से एक पतली परत लगाई जाती है, वो पतली परत क्या है? एक्रिलीन है, टेफ्लॉन है, नॉर्लॉन है या पॉलीथीन है? Now I can change my goal in Unacademy. अरे वाह अंजलि जादून, वेरी वेल डन यार, आप ssc सेगमेंट में आ चुके हैं। रोशन, class टाइम यही है, बिल्कुल सही जवाब, exactly correct answer, Teflon is a right answer. ठीक है, तो जो हम जो नॉन स्टिकी, तो Anjali you can follow me and join my class on Unacademy. Teflon coating का यूज किया जाता है नॉन स्टिकी यूटेंसिल्स में। ठीक है, तो बेसिकली जो बर्तन है उसी का, उसमें टेफ्लॉन का ही यूज किया जाता है। बिल्कुल सही जवाब आप सभी के द्वारा, वेरी वेल डन। अगले क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। Teflon is a right answer. अगले क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। लाल रक्त कणिकाओं की जीवन अवधि कितनी होती है? मॉर्निंग में अनअकैडमी लर्निंग ऐप पर 9 बजे class होती है, थ्योरी class, और चैप्टर चल रहा है लाइट, और लाइट में भी पढ़ रहे हैं mirror, most important chapter of physics.
ऑब्वियसली यार, ऑब्वियसली आंसर 120 डेज। ठीक है, इतने टाइम हो गया पढ़ते पढ़ते, अब तो मेरे हिसाब से क्वेश्चंस रट गए हैं आप लोगों को। अगले क्वेश्चन की ओर बारे में बात करते हैं। अगर कोई आपसे पूछे कि आलू का झुलसा रोग किस कारणवश होता है तो आपका आंसर क्या होगा? जीवाणु, विषाणु, निमाटोड या कवक। सर अनअकैडमी पर फी कितनी है? आ, रोशन, मेरी class अनअकैडमी पर फ्री है और अगर आप प्लस सब्सक्रिप्शन लेना चाहते हो तो आपको अंडर 5000 जो है एक साल की फी आपको लगेगी और आप सब्सक्रिप्शन पर फ्री हो जाओगे। वेरी गुड सारा, पूजा, आंचल, मनीषा, दुबे जी आपके आंसर इस बार गलत हैं। अंजलि, डब्ल्यूबीसी का कितना होता है? डब्ल्यूबीसी का मुश्किल से 6 से 7 दिन का होता है। आंसर फंगी बिल्कुल सही है। आलू का जो झुलसा रोग होता है वो फंगस यानी फंगस की वजह से होता है। ठीक है भाई, चलिए अगले क्वेश्चन के बारे में बात करते हैं। फलों का कौन सा क्रम प्रोटीन की बढ़ती हुई मात्रा के अनुरूप है? चना, सोयाबीन, मूंगफली या मटर? मटर, सोयाबीन, मूंगफली या चना? चना, मटर, मूंगफली या सोयाबीन, या मटर, चना, मूंगफली या सोयाबीन? आपके हिसाब से आंसर क्या होना चाहिए, जल्दी बताइए, जल्दी बताइए आपके हिसाब से आंसर क्या होना चाहिए। हाँ अमित, निमोटोड क्या होता है? निमोटोड होता है कृमि, वॉर्म डिजीज। चलिए बिल्कुल सही जवाब, आंसर सी इज करेक्ट। चना, मटर, मूंगफली और soybean, exactly correct answer. Very good यार, बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया, very well done all of you, एकदम सही जवाब। फ्री टाइम सुबह 9 बजे। अगले क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। हाइड्रा किस वर्ग का प्राणी है? Phylum Protozoa, phylum Porifera, phylum Coelenterata या फाइलम मोलस्का? बहुत आसान सा क्वेश्चन है और बहुत बार पूछा गया है, बहुत बार पूछा गया है ये क्वेश्चन।
एक्चुअल में ssc के अंदर पूछा गया है, Delhi Police में पूछा गया है, राज पुलिस के अंदर पूछा गया है, इसके अलावा आपके यूपी पुलिस में पूछा गया है, आपके जितने भी कॉम्पिटिटिव एग्जाम है सभी के अंदर पूछा जाता है कि हाइड्रा कौन से वर्ग से रिलेट करता है, और सबसे ज्यादा आंसर इसी में गलत होते हैं। नहीं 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 नहीं, अरे यार बिल्कुल नहीं भाई, आपको किसने बताया कि हाइड्रा प्रोटोजोआ होता है? किसने बता दिया यार? आंसर सी इज करेक्ट। अरे यार ये क्या हो गया? फाइलम सिलीटेट्रा, एग्जैक्टली बिल्कुल सही जवाब है। मोलस्का तो बिल्कुल, आंचल ने आंसर बिल्कुल सही दिया है, दीप्ति ने आंसर बिल्कुल सही दिया है, बाकी लोग सारे के सारे कंफ्यूज यहां पर नजर आए। एक्चुअल में देखा जाए तो हाइड्रा जो प्राणी होता है वो फाइलम सिलीटेट्रा का होता है, ठीक है। सबसे इंपॉर्टेंट चीज यही है। तो छोटा सा होता है, फ्रेश वाटर के अंदर पाया जाता है, ठीक है, और बहुत इंपॉर्टेंट है ये, आपके बहुत सारे एग्जामिनेशन में आया है। Phylum Coelenterata is a right answer, ठीक है। प्लीज नोट द सेशन, इसको जल्दी से जल्दी नोट कर लीजिए सेशन को, आपके कहीं ना कहीं काम में जरूर आएगा। अगर हम बात करें बायोगैस तो किस प्रकार की क्रिया से उत्पन्न की जा सकती है? सब्लिमेशन से, इवेपोराइजेशन से, हार्वेस्टिंग से या फर्मेंटेशन से? आपको पता है बायोगैस होती क्या है? बायोगैस होती है गोबर गैस। गोबर गैस किससे बनाते हैं?
अरे भाई किण्वन की क्रिया से, फर्मेंटेशन प्रोसेस से क्या काम करते हैं? एक गड्ढा बनाते हैं, इस गड्ढे में गोबर डालते हैं और जितना भी वेस्ट होता है सारा का सारा वेस्ट डाल देते हैं, ठीक है, इसको ढक देते हैं। ढकने के बाद में क्या होता है, इसके अंदर फर्मेंटेशन प्रोसेस होता है। कौन सा ट्रेशन होता है? फर्मेंटेशन प्रोसेस होता है। फर्मेंटेशन प्रोसेस होने की वजह से सी एच फोर बनती है और आपको गोबर गैस के रूप में प्राप्त होती है, बायोगैस के रूप में प्राप्त होती है। क्या हो गया आज, क्या बात होगी भाई, क्या हो गया? सब ठीक तो है? सब ठीक तो है? क्या आंसर दे रहे हो भाई, क्या सोच रहे हो? प्लीज रिलैक्स, आराम से, आराम से आंसर दो, है ना, आराम से आंसर दो। बिल्कुल मैं यही कह रहा हूं, पता होते क्वेश्चन कैसे गलत हो रहे हैं। अगले क्वेश्चन के बारे में बात करते हैं। ऑलरीकल्चर के तहत किसका अध्ययन किया जाता है? What is studied under olericulture? शाक सब्जियों यानी वेजिटेबल्स का, फ्रूट्स का, माइक्रो ऑर्गेनिज्म यानी सूक्ष्म जीवों का, या मृदा का, सॉइल का। कोई बात नहीं अमित कुमार, पढ़ते रहिए बेटा, पढ़ने से होगा। वेरी गुड पवन। अरे कहां रह गए, आंसर दो भाई फटाफट, इतना धीरे धीरे आंसर मत दो। वेरी गुड आंचल। चलिए दोस्तों मैं बताता हूं, नहीं नहीं अंजलि, ऑलरीकल्चर शाक और सब्जी के का अध्ययन कहलाता है, ठीक है। ऑलरीकल्चर हमेशा वेजिटेबल, बिल्कुल वेजिटेबल की स्टडी को हम लोग ऑलरीकल्चर के नाम से जानते हैं, ठीक है भाई। एग्जैक्टली बिल्कुल सही जवाब रोशन, दीप्ति एंड पूजा ऑल्सो, ठीक है। तो अभी तक पांच लोगों ने आंसर बिल्कुल यहां पर सही दिया है। Very good, very well done. अगले क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। बिल्कुल, अगर आपसे कोई पूछे कि टाइप मेटल में किसका विघटन होता है, which decompose into type metal, lead, antimony, tin या ऑल ऑफ द अबव।
जल्दी बताइए आपके हिसाब से आंसर क्या होना चाहिए। अब सबसे इंपॉर्टेंट चीज यह है कि सबको यह पता होना चाहिए कि टाइप मेटल किसकी बीमारी होती है। क्या बात है यार, टाइप मेटल का आंसर तो सभी लोग सही दे रहे हैं। वेरी गुड रोशन, पूजा, मनीषा, सारा, आंचल। नहीं नहीं, आंचल ने आंसर गलत दिया है। अंजलि, दीप्ति, बिल्कुल सही जवाब, उपयुक्त सभी। तो टाइप मेटल के अंदर लेड, एंटीमनी और टिन सभी का ही विघटन होता है। विश्वरूप, वर्षा, अरे वर्षा मौजूद है, Deepti very well done. Varsha आज कोई हाई हेलो नहीं बेटा। अगले क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। मनुष्य में किस कशेरुकाओं पर खोपड़ी का संपूर्ण भार होता है? Which vertebral carry the full weight of skull in human body? Axis, several, cervical या एटलस? अरे भाई दुबे साहब आप कहां रहते हो यार, आपका आंसर नहीं देखा है मैंने बेटा, नाराज मत हो, नाराज मत हो। वेरी गुड, चलिए यहां पर आंसर बिल्कुल सही दिया है और आंसर है एक्सिस। क्योंकि अगर हम बात करें ह्यूमन बॉडी के बारे में तो ह्यूमन बॉडी की जब जो सबसे पहली फर्स्ट वर्टिबल होती है ना, जो फर्स्ट वर्टिबल होती है वो एक्सिस ही होती है। No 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 no, sorry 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 sorry. अगर हम यहां पर बात करें तो बिल्कुल आप थोड़ा सा मामला यहां पर गलत हो गया। एक्चुअल में अगर देखा जाए तो जब हम बात करते हैं ह्यूमन बॉडी के बारे में तो ह्यूमन बॉडी के अंदर जो सबसे पहली होती है वो एटलस होती है, ठीक है, और इसके बाद में होती है एक्सिस, ठीक है। तो कुल मिलाकर देखा जाए तो संपूर्ण भार जो होता है वो एटलस के ऊपर होता है, एक्सिस के ऊपर नहीं होता, ठीक है। तो पहला भार एटलस के ऊपर होता है, एक्सिस के ऊपर नहीं होता, ठीक है। आंसर याद रखना, आंसर है एटलस। सॉरी फॉर दैट, सभी लोग एक्सिस लिख रहे थे इसीलिए मेरे मुंह से भी एक्सिस निकल गया, but actual answer is Atlas. अगले क्वेश्चन के बारे में बात करते हैं। लार का टाइलिन किस माध्यम में सक्रिय होता है? अधिक अम्ल, अधिक क्षारीय, अधिक अम्लीय, हल्का क्षारीय या हल्का अम्लीय? बिल्कुल अभय दुबे, आप बिल्कुल सही हो। आपके हिसाब से आंसर क्या सही होगा टाइलिन के बारे में? टाइलिन की स्पेलिंग मैं ठीक कर देता हूं, P T Y L I N E. Very good Sara, Saima, Deepak, Vishwaroop, सारा सही आंसर देते देते गलत कर रहे हो। एक्चुअल में आंसर होगा हल्का क्षारीय। अच्छा, आपको पता है जो सलाइवा होता है उस सलाइवा के की जो पीएच वैल्यू होती है वो 6.4 होती है। 6.4 का मतलब क्या होता है? माइल्डली एसिडिक, है ना। Aanchal Kumari very good evening. JMD Jitendra, तो आंसर होगा माइल्डली एसिडिक, ठीक है। तो यहां पर जो आंसर है वो होगा 6.4, ठीक है। चलिए अगले क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। पृथ्वी से बाहर जाने के लिए उसकी एस्केप वेलोसिटी का मान कितना होगा? 11.2 kms, 11.2 ms, 7 kilometre पर सेकेंड या 1.5 मीटर पर सेकेंड। Very good evening Rahul, आपका बहुत बहुत स्वागत। We are talking about escape velocity. Very good evening Ankur Sharma, बहुत बहुत स्वागत आपका यहां पे। बिस्वा स्वरूप, अरे यार तो मिलाकर नाम लिखा है तो वही पढ़ूंगा भाई, हम आपका नाम ही नहीं लेंगे, क्यों टेंशन ले रहे हो, छोड़ो। क्या बात है, सभी ने आंसर बिल्कुल सही दिया है और answer A is correct. 11.2 kilometre पर सेकेंड एक्चुअल में अगर देखा जाए तो यही इसका एस्केप वेलोसिटी होती है। और अगर आपसे यहां पर पूछा जाए कि मून की एस्केप वेलोसिटी कितनी होती है, चंद्रमा की कितनी होती है, तो आपके हिसाब से आंसर क्या होगा, जल्दी बताइए।
अगर कोई आपसे पूछे कि मून यानी चंद्रमा की कितनी होती है, जल्दी बताइए। अरे पंकज सर आपका बहुत बहुत स्वागत। बिल्कुल सही जवाब 2.4 किलोमीटर पर सेकंड, ठीक है। तो एक्चुअल में देखा जाए जो बिल्कुल पृथ्वी के पलायन वेग से वन बाई सिक्स पार्ट ही, अ, नहीं वन बाई सिक्स तो नहीं है, लेकिन काफी कम पार्ट जो है यहां पर देखने को मिलता है। बिल्कुल सही जवाब। अगले क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। बिना मिट्टी के पौधों को पोषक तत्वों से युक्त घोल में उगाने की प्रक्रिया क्या कहलाती है? हाइगोमोनिक्स कहलाती है, हाइड्रोपोनिक्स कहलाती है, एर्बल फॉगिंग कहलाती है या हाइड्रोफाइटिक्स कहलाती है। आपके हिसाब से आंसर क्या होना चाहिए? जल्दी से अपना आंसर दर्ज कराइए। और आप सभी से छोटी सी अपील, जितने भी लोग मेरे सामने यहां पर मौजूद हैं, please like the session, please like the session. Very good Aanchal, Pooja. ये क्वेश्चन हम लोगों ने पहले एक बार डिस्कस किया था, अगर आप लोगों को याद हो तो। Thank you so much Pankaj sir, बहुत बहुत स्वागत है आपका यहां पर। एक्चुअल में आपने देखिए मनी प्लांट जो कहते हैं, thank you so much, money plant की जो बेल होती है उसको हम क्या करते हैं, बिना मिट्टी के किसी बर्तन के अंदर लगा देते हैं, ठीक है। तो बिना मिट्टी के हम किसी भी बर्तन के अंदर लगा देते हैं, बोतल के अंदर लगा देते हैं और वो आसानी से उग जाती है, ठीक है। एक्चुअल में अगर देखा जाए तो इस प्रक्रिया को हाइड्रोपोनिक्स के नाम से जाना जाता है, ठीक है। इस प्रक्रिया को हाइड्रोपोनिक्स के नाम से जाना जाता है। बिल्कुल, thank you so much Pankaj sir. मैं तो आज ही अच्छा लग रहा हूं सर, आप तो हमेशा हैंडसम लगते हो, आपकी तो बात ही अलग है। बिल्कुल चंदन, chsl. तो यहां पर जो आंसर होगा वो होगा हाइड्रोपोनिक्स, ठीक है, exactly correct answer, very well done. अगले क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। यूरिया में नाइट्रोजन का प्रतिशत कितना होता है? 46%, 32%, 40.6% या 16%? It's okay Sagar and Saima.
अंबिका भारती, बिना मिट्टी के पोषक तत्व, आप कोई भी चीज मिट्टी में ना डालकर अगर आप किसी बोतल में पानी भर दें और बोतल में पानी भरकर आप पौधों को उगाएं, जिसको मनी प्लांट का पौधा कहते हैं, अगर आपको याद हो तो घरों में लगाते हैं, एक्चुअल में अगर देखा जाए तो वो हाइड्रोपोनिक्स कहलाता है, ठीक है, ये चीज हाइड्रोपोनिक्स कहलाती है। चलिए साहब, हम वापस बात करते हैं यूरिया में नाइट्रोजन प्रतिशत मात्रा के बारे में। तो आपके हिसाब से यूरिया में नाइट्रोजन प्रतिशत मात्रा कितना होता है? तो 46% बिल्कुल सही जवाब आप सभी के द्वारा, 46% भाग होता है। अगले क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। अगर कोई आपसे पूछे एलिसा नामक टेस्ट के बारे में, तो इसका निदान निम्न में से किसके लिए किया जाता है? एड्स, टीबी, हेपेटाइटिस या डिप्थीरिया। बिल्कुल बिल्कुल, आप सभी को जो भी कंप्यूटर पढ़ना चाहते हैं, मैं सभी यहां पर पंकज सर यहां प्रमोशन के लिए आए हुए हैं, तो मैं आपको यहां पर बता देता हूं कि पंकज सर को जो भी आप कंप्यूटर पढ़ना चाहते हैं, बहुत ही अच्छे हमारी फैकल्टी हैं कंप्यूटर के, जो वाईफाई 2.0 पर, wifistudy 2.0 पर 7 बजे 7 पीएम रोज सर की class चलती है, तो आप सभी वहां पर जाइए और उनको पढ़िए, ठीक है। तो ये छोटा सा मैं आपको लोगों को प्रमोशन देना चाहता हूं पंकज सर का। पंकज सर बहुत अच्छे फैकल्टीज हैं कंप्यूटर के लिए, तो आप वहां पर जाकर कंप्यूटर पढ़ सकते हैं दोस्तों। तो बिल्कुल एलिसा टेस्ट एड्स के लिए होता है, ठीक है। आप में से कोई है जो बता सकता है एलिसा की फुल फॉर्म क्या होती है? तो ELISA, it's enzyme link immunosorbent assay. बिल्कुल करेक्ट आंसर आप सभी के द्वारा, यही इसकी फुल फॉर्म होती है, ठीक है। अगले क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। नहीं भाई अंबिका, सी लैंग्वेज एक अलग चीज होती है बेटा। ईख में यानी जो गन्ना होता है उसमें एक रेड रॉट नामक बीमारी होती है, बीच बीच में से रेड रॉट हो जाते हैं। तो आपसे मैं ये पूछना चाहता हूं कि ये जो रेड रॉट डिजीज है ये किसकी वजह से होती है? ये किसी शैवाल की वजह से होती है, फंगाई की वजह से होती है, वायरस की वजह से होती है या बैक्टीरिया की वजह से होती है? class 7 बजे तक चलेगा। इन शुगर कैन, साइमा हसन, एहसान, क्या बात है? एनी इशू बेटा?
ओके, बिल्कुल यहां पर आंसर एकदम सही है और आंसर है फंगई। तो कवक के द्वारा फैलने वाली ये बीमारी है। Exactly correct answer. Thank you so much Sagar, really thank you so much. अगले क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। लाल रक्त छोड़िए, अगर हम यहां पर बात करें ट्रैकोमा डिजीज के बारे में, तो ये जो ट्रैकोमा डिजीज है ये हमारे शरीर के किस भाग को प्रभावित करती है? लंग्स को करती है, आईज को करती है, किडनी को करती है या स्प्लीन को करती है? तो आपके हिसाब से ट्रैकोमा डिजीज कौन से भाग को प्रभावित करती है? Thank you so much Chandan, really thank you so much, thank you so much Sara Khan, very good. चलिए यहां पर अगर हम बात करें, वेरी वेल डन, बिल्कुल सही जवाब, आंसर है आंखों की डिजीज है। ठीक है, तो जो ट्रैकोमा डिजीज होती है वो आंखों की डिजीज होती है। माशाल्लाह, the number, uh, numbers from Bangladesh house, no reminder of the age. चलिए बहुत बढ़िया, बांग्लादेश से आप मेरे साथ में जुड़े हुए हैं, thank you so much Saima. CHSL के लिए क्वेश्चन है, बिल्कुल, uh, गेस क्वेश्चन है chsl के लिए, एग्जैक्टली बिल्कुल आप इसी तरीके से मेहनत करते रहिए, पढ़ते रहिए दोस्तों। चलिए इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आप लोगों के सामने कि इनमें से कौन सा विटामिन है जो जल में घुल जाता है? इट्स घुल नॉट धुल, ठीक है। Which of the following vitamin is dissolve in water, ठीक है, तो कौन सा है विटामिन ए, बी, डी और E? What is your answer, जल्दी बताइए। Water soluble vitamin. Okay fine Saima, चलिए वेरी गुड। देख लीजिए अगर हम बात करें यहां पर विटामिन के बारे में तो सबसे इंपॉर्टेंट क्या है विटामिन? विटामिन दो तरह के होते हैं, एक तो होता है फैट सॉल्यूबल वसा में घुलनशील और एक होते हैं वाटर सॉल्यूबल, जल में घुलनशील, ठीक है। तो देखो भाई, फैट सॉल्यूबल की एक ट्रिक होती है और वो क्या होती है, वो होती है कीड़ा। कीड़ा, कीड़ा मतलब vitamin K, vitamin E, vitamin D और विटामिन ए, ठीक है, कीड़ा कहते हैं इसको। वाटर सॉल्यूबल में दो ही विटामिन होते हैं, विटामिन बी और विटामिन सी। इस तरीके से अगर यहां पर देखा जाए तो आंसर होगा vitamin B is a right answer, ठीक है। एग्जैक्टली यहां पर देखा जाए तो विटामिन बी और विटामिन सी दोनों ही कहां पर घुलते हैं, आपके वाटर में जाकर घुल लेते हैं। I am good Saima, exactly. तो आई होप आपको समझ में आ गया होगा, ठीक है। चलिए अगले क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। अगर कोई आपसे पूछे कि टाइलिन कहां पर मिलता है, कहां उत्पन्न होता है, तो आपके हिसाब से आंसर क्या होगा? मेमोरी ग्लैंड होता है, लैक्रिमल ग्लैंड होता है, सेलेवरी ग्लैंड होता है या लीवर ग्लैंड होता है। तो आपके हिसाब से आंसर क्या होना चाहिए? From which gland does ptyalin originated? Very good, obviously, obviously exactly your answer is correct और आंसर है सलेवरी ग्लैंड, ठीक है। अगर आप बात करें आपके सलेवरी ग्लैंड के बारे में, तो दोस्तों जो आपकी सलेवरी ग्लैंड होती है वहां पर मेनली दो आपके बेसिकली जो है दो एंजाइम्स हैं वो निकलते हैं। एक तो होता है टाइलिन और एक होता है लाइसोजाइम, ठीक है। तो दो निकलते हैं। टाइलिन तो क्या करता है, टाइलिन स्टार्च को माल्टोज में परिवर्तित करने का काम करता है और लाइसोजोम, लाइसोजाइम जो होता है वो एंटीबैक्टीरियल होता है। तो अगर आप, आपके मुंह में किसी भी तरह का कोई बैक्टीरिया आया है तो उसको मारने का काम जो है वो करता है। आप अच्छे में से एक हैं gs के लिए। Thank you so much Chandan, really thank you so much for your appreciation. अगर आप और अच्छे से अगर आप पढ़ना चाहते हैं तो आप बिल्कुल मेरे साथ में अनअकैडमी पर जुड़ जाइए। मेरी फ्री क्लासेस के लिए सुबह नौ बजे होती है। आ, राहुल यादव प्लीज मुझे नहीं पता। चलिए बात करते हैं अगले क्वेश्चन के बारे में। ग्रेनाइट का अपशकलन किस तरह की प्रक्रिया मानी जाती है? What type of process is considered to the be ablation of granite? Its fault, its mechanical weathering, its chemical weathering और फोल्डिंग।
Thank you so much Sagar Kumar, really thank you so much for your appreciation, really thank you so much, really thank you so much. नहीं दोस्तों, अगर हम बात करेंगे कि ग्रेनाइट का एब्लेशन कैसे होगा, तो ग्रेनाइट का एब्लेशन मैकेनिकल वेदरिंग के द्वारा किया जा सकता है, ठीक है। यहां जो आंसर होगा वो मैकेनिकल वेदरिंग होगा। केमिकल पे देखो कोई इफेक्ट नहीं पड़ने वाला, फोल्डिंग उसकी हो नहीं सकती और फॉल्ट उसमें हो नहीं सकता, ठीक है, क्योंकि देखा जाए तो एक ब्रिटल मटेरियल होता है ये, ठीक है। तो ब्रिटल मटेरियल है तो भाई ब्रिटल मटेरियल में कोई ना कोई मैकेनिकल वेदरिंग होगी तभी चीजें खराब होंगी। अगले क्वेश्चन के बारे में बात करते हैं, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है मैरीकल्चर के बारे में। आपको क्या लगता है कि मैरीकल्चर कौन से उत्पादन के लिए किया जाता है? वृक्ष और झाड़ियों के लिए, समुद्री जीवों के लिए, फूलों के लिए या बीज के लिए? जल्दी बताइए आपके हिसाब से आंसर क्या होगा। Thank you so much Sagar यार, आपने इतना ज्यादा मुझे अप्रिशिएट किया, really thank you so much. मैं और आप लोगों के लिए और ज्यादा मेहनत करूंगा डेफिनेटली। तो आप लोगों का अप्रिशिएशन है जिसकी वजह से हम फैकल्टीज, हम टीचर्स और ज्यादा मेहनत करते हैं आप लोगों के लिए। So thank you so much all of you, very good all of you. Yes, answer is B is correct, समुद्री जीव, ठीक है। तो जितना भी सी क्रिएचर्स होता है वो मैरीकल्चर के अंदर शामिल किया जाता है। वेरी गुड, बिल्कुल सही जवाब आप सभी के द्वारा। हाँ अमन, चंदन अविदास, बायो के क्वेश्चन ज्यादा हैं, बहुत सारे एग्जामिनेशन है जिसमें चीजें चलती रहती हैं। रॉकेट को उड़ाने में कौन से ईंधन का इस्तेमाल किया जाता है? इट्स कोयला, इट लिक्विड हाइड्रोजन, मेथेलॉन या यूरेनियम। आपके हिसाब से आंसर क्या होना चाहिए, जल्दी बताइए। बहुत ही आसान क्वेश्चन अगर देखा जाए।
बिल्कुल exactly exactly correct answer, liquid hydrogen का ही यूज किया जाता है। बिल्कुल दोस्तों, यहां पर आप लोगों के आंसर्स बिल्कुल सही हैं। अगले क्वेश्चन के बारे में बात करते हैं। अगर मैं आपसे पूछूं कि ग्लूकोमा डिजीज क्या होती है तो आप क्या कहेंगे कि ग्लूकोमा डिजीज कौन से अंग से रिलेट करती है? किडनी, लीवर, छोटी आंत या आंख? What is glaucoma disease? जल्दी बताइए ग्लूकोमा डिजीज के बारे में। आपके हिसाब से ग्लूकोमा डिजीज कौन से अंग से रिलेट करती है? क्या बात है, very well done, it's really very nice. बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है ये, क्योंकि सब लोगों को लगता है ग्लूकोमा है तो हमेशा ग्लूकोज से कुछ ना कुछ जो है वो इसका रिलेशन होगा, बट ऐसा नहीं है। आंसर इज आंख। ठीक है, एक आई इंफेक्शनल डिजीज होता है, इसमें क्या होता है कि ब्रेन से जाने वाली जो नर्व होती है, नर्व होती है वो डैमेज हो जाती है। ठीक है, तो ग्लूकोमा डिजीज हमेशा नर्व रिलेटेड है और वो भी आंखों से रिलेटेड है। नहीं नहीं, इमरजेंसी ग्लैंड नहीं, पिट्यूटरी ग्लैंड नहीं बेटा, यहां पर जो आंसर होगा वो होगा आंखों से। ठीक है, चलिए अगले क्वेश्चन के बारे में बात करते हैं। निमाटोड जिसको गोल कृमि के नाम से जाना जाता है, उससे होने वाला रोग इनमें से कौन सा है? फाइलेरिया, फिलोरोसिस, इंसेफ्लाइटिस या फिर leprosy. Zero xerophthalmia, glaucoma, night blindness, trachoma, all are disease related to eye. Dipesh Jain, very welcome, very good Saima. Sir finding a question, very good Aanchal, Rahul, Deepak, Sashmita, Chandan, थोड़ा सा सोचिए। Very good, answer is filaria. Filaria disease जो होती है वो गोल कृमि से फैलती है। फ्लोरोसिस जो डिजीज है, fluorides and ECG records, electrocardiograph record use in heart patient. Yes, encephalitis के बारे में अगर हम बात करें तो ये जापानीज इंसेफ्लाइटिस जो है वो डिजीज होती है।
सर इस सर जिस इस सीरीज की प्लेलिस्ट है क्या? बिल्कुल प्लेलिस्ट है, आप जाकर देखिए, मेरा नाम उसमें होगा ssc पे और वहां पर आप मेरी प्लेलिस्ट देख सकते हैं, ठीक है। चलिए, आप लोगों के एक्चुअली क्या होता है, आंसर बहुत सारे एक साथ आ जाते हैं ना, तो थोड़ा सा कंफ्यूजन हो जाता है कि कौन क्या पूछना चाहता है। चलिए, अगर हम यहां पर बात करें जेनिको प्रौद्योगिकी के बारे में, जेनिको टेक्नोलॉजी के बारे में, तो आपके हिसाब से जेनिको टेक्नोलॉजी क्या चीज होती है? एड्स से बचाने की कोई रक्षा पद्धति है, method of, method of developing species of food crops, या the idea of obtaining prior information of genetic disease, या कैटरेक्ट प्रिवेंशन टेक्निक है आपके हिसाब से? या साइमा, आप क्या कह रहे हैं मुझे समझ में नहीं आ रहा। राउंड भूमि सुखी, सुखूलाल, ये एक राउंड वॉर्म जो होते हैं ये सब वॉर्म होते हैं, ठीक है। तो आपने सुना होगा वॉर्म डिजीज के बारे में, फाइलेरिया है, एस्केरिस है, ये सब। Exactly C is a correct answer, ठीक है। तो आनुवांशिक रोगों से पूर्व सूचना प्राप्त करने के लिए एक तरकीब है। अंबेडकर नगर से कोई स्टूडेंट हो तो रिप्लाई कीजिएगा। अरे क्या करोगे राहुल, छोड़िए ना। चलिए बताइए, आज सुबह ही आप लोगों को पढ़ाया था कि निम्न में से किसमें प्रकाश की चाल सबसे ज्यादा होती है? निर्वात में होती है, कांच में होती है, पानी में होती है या एल्कोहल में होती है? तो which of the following has the maximum speed of light? Vacuum, glass, water और alcohol. What is your answer? Exactly बिल्कुल सही जवाब यहां पर दुबे साहब, very welcome. Exactly correct answer is vacuum. कितनी होती है? Three into ten to the power eight metre per second. In glass one point nine six into ten to the power eight metre per second. In water two point two five into ten to the power eight metre per second. In alcohol two into ten to the power eight metre per second. ठीक है, इसको स्क्रीनशॉट ले लेना। मैंने यहां पर सभी की वेलोसिटी लिख दी है कि निर्वात में कितनी होती है, कांच में कितनी होती है, पानी में कितनी होती है और एल्कोहल में कितनी होती है। ठीक है, अगले क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। किस विटामिन की कमी से शारीरिक वृद्धि में रुकावट आती है और व्यक्ति एनीमिया का शिकार हो जाता है? Vitamin B one, B two, B six या B twelve? Which vitamin deficiency had as physical growth and making prone to anemia? What is your answer? बिल्कुल राहुल, बिल्कुल सही जवाब, answer D is correct. Vitamin B बारह इज द राइट आंसर. अगले क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। वायुमंडल में किस गैस की उपस्थिति के कारण वरुण ग्रह हरा प्रतीत आपको दिखाई देता है? कौन सा है भाई? अक्रिय गैस है, हाइड्रोजन है, मिथेन है या अमोनिया है? किसकी वजह से आपको वरुण ग्रह हरा दिखाई देता है? बिल्कुल सही जवाब यहां पर आंसर सी इज करेक्ट. तो इसके आसपास जो है वो मेथेन होती है। बिल्कुल सही जवाब, मेथेन की वजह से आपको यह दिखाई देता है। चलिए, ग्लूकोज का एक अणु 36 एटीपी ऊर्जा किस क्रिया द्वारा होती है आपके हिसाब से? Which action is 36 ATP of energy consumed by a molecular glucose? Photosynthesis, anoxy respiration, oxy respiration या ऑल ऑफ द अबव? जल्दी बताइए दोस्तों। इंपॉर्टेंट इंफॉर्मेशन दोस्तों यह है कि कल आपकी ये class कल कल के लिए ऑफ है, तो कल वेडनेसडे को ये class ऑफ रहेगी, ठीक है। यहां पर हो सकता है कि मैं आप लोगों को एक टेस्ट दे दूं, तो आप अपना टेस्ट देने के लिए यहां पर आ सकते हैं, ठीक है। तो कल की मेरी class यूट्यूब की शाम को छह वाली जिसमें आप class में हो, ये class कल कल के लिए ऑफ रहेगी, ठीक है। मुझे छोटा सा काम है, इसीलिए कल मैं आपके सामने उपस्थित नहीं हो पाऊंगा, ठीक है। तो सॉरी फॉर दैट. आंसर है इसका सी, ऑक्सी श्वसन, ठीक है। ऑक्सी श्वसन इज अ राइट आंसर. चलिए दोस्तों class को ओवर करते हैं और अब मैं आपको मिलूंगा अभी रात को wifistudy 2.0 पर रात को 9 बजे मेरी class रहेगी। अभी ये आज का मेरा शेड्यूल है, ठीक है, कल मेरा ऑफ रहेगा। सो प्लीज कल कल के लिए मैं आप लोगों से यहां पर माफी चाहता हूं। तो रियली मिलते हैं परसों, अभी तो खैर मिलेंगे 9 बजे, लेकिन इस class में हम लोग मिलेंगे परसों, ठीक है। चलिए, thank you so much, please like share and subscribe the session.